मौजूद हैं हरिद्वार Loksabha के माजरा क्षेत्र में, जहां पर राजकीय कन्या उच्चतर विद्यालय में इस समय वोटिंग चल रही है और यहीं के वोटर हैं पूर्व मुख्यमंत्री Harish Rawat जी, जो इस समय अपना वोट डालने यहाँ पहुँचे हैं। उनसे बातचीत करते हैं। सर, आज आप अपना वोट डालने यहाँ पर पहुँचे हैं, काफ़ी तरह के आपसे सवाल किए जा रहे हैं कि आ, बेटा इस समय चुनाव लड़ रहा है और आप वोटर हैं। एक ज़माना हुआ करता था कि आप चुनाव लड़ते थे और बेटा वोट डालता था, तो कितना बदलाव हुआ है, किस तरह की आपकी जर्नी रही है?
ए हाँ, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। एक लंबे अंतराल तक वीरेंद्र रावत मेरी छाया बन करके जो है काम करते रहे। Congress के लिए भी काम किया, Congress की जीत के लिए भी काम किया, मेरी जीत के लिए भी काम किया। तो आज Congress पार्टी ने उनको उम्मीदवार बनाया है, कार्यकर्ता को सम्मान दिया है, तो उसको वोट करते वक्त जो है पिता की भावनाएं जरूर जो है जगी हैं। मैं बहुत भावुक हुआ बटन दबाते वक्त कि मैं, और मैंने आशीर्वाद दिया कि तुम जीतो।
क्या अभी आपके मन में चल रहा है, आ, क्या चीज़ें, क्या मुद्दे आपके मन में चल रहे हैं? आज आप जब वोट डालने आए, सुबह जब आप उठे तो आपके जो आपने कहा कि मन भावुक भी है आपका, तो आपके इस समय जहन में क्या है?
जहन में Congress जीते, बदलाव आए, और मुझे खुशी है जब मैं जानकारियां जो मिल रही हैं, जो पोलिंग बूथों पर गया हूँ, ये तीसरा पोलिंग बूथ है, तो लोगों ने, लोगों के मन में बदलाव लाने की आकांक्षा है। लोग बदलने के लिए, सरकार बदलने के लिए, नई सरकार, नया नए गठबंधन को जो है मौका देने के लिए वोट कर रहे हैं। लोग इस बार अपने लिए वोट कर रहे हैं। लोग, लोग ये सोच रहे हैं कि नहीं, इस बार हम महंगाई के खिलाफ वोट करेंगे, हम बेरोजगारी के खिलाफ वोट करेंगे, कुशासन के खिलाफ वोट करेंगे। जो, जो जनता के सवाल हैं, चाहे अंकिता भंडारी वाला हो, अग्निवीर वाला हो, इन सवालों पर इस सरकार की जो आपराधिक चुप्पी है और आपराधिक निष्क्रियता है या आपराधिक संलिप्तता है, उनके खिलाफ लोग वोट करेंगे। लोगों को बिजली नहीं मिल रही है और लोगों के राशन कार्डों में, बीपीएल कार्डों में नाम दर्ज नहीं हो रहे हैं, लोगों के नलों में ठीक से पानी नहीं आ रहा है, गांव के रास्ते खुदे पड़े हैं और मरम्मत नहीं की गई है, कीचड़ में लोगों को रोज़ जाना पड़ रहा है, लोग उससे परेशान हैं। लोग बहुत सारे सवाल हैं जिन जो लोगों के मतदाताओं के मन में है। किसानों का अपमान एक बड़ा बड़ा भारी प्रश्न है इस चुनाव का। तो इन सब का समाधान केवल मतदाता है, जो वोट की चोट से इस बार मुझे पूरा भरोसा है कि भाजपा को, भाजपा की कमर
इस बार आप बेटे के साथ बाकायदा हर क्षेत्र में गए, बराबर आपने मेहनत करी, बल्कि ये भी कह सकते हैं कि बहुत ऊर्जा के साथ और बहुत जज्बे के साथ आप उनके साथ लगे रहे। 2009 में आप खुद चुनाव लड़े थे और जीते भी थे। 2009 और 2024 की अगर बात की जाए तो कितना बदलाव लग रहा है आपको?
ये 2009 कैसी स्थिति है, बल्कि उससे भी कुछ अच्छी स्थिति लग रही है, उत्साहवर्धक स्थिति लग रही है, विपक्ष के लिए उत्साहवर्धक स्थितियां हैं।
उस समय तो Congress का बोलबाला होता था, आज तो Congress लोग छोड़ के जा रहे हैं।
उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। समुद्र में जब तलछट ज़्यादा हो जाता है तो समुद्र बाहर निकाल देता है तलछट को, तो ये तलछट गया है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
किस तरीके का लग रहा है? आपने मतदान को लेकर चुनाव आयोग से के लिए भी नाराज़गी जताई है, क्या आपकी नाराज़गी है?
लोग लंबी लंबी कतारों में बैठे हैं और कोई मशीन का खराबी का बहाना कर रहा है, कोई प्रोसेस को बड़ी धीमी कर दे रहा है ताकि मतदाता अपना वोट न डाल सके और परेशान होकर के निकल जाए। तो मतदाता को जो डिस्करेज करने की कोशिश हो रही है और वो भी पोलिंग बूथ के अंदर बैठे हुए अधिकारियों द्वारा हो रही है, यह आपराधिक कृत्य है, Election कमीशन के निर्देशों के विपरीत है और यह आचार संहिता के आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन है और ये सर, ये हर तरीके से आपराधिक कृत्य है, जिसके लिए मैं तो आग्रह करूंगा चुनाव आयोग से, जहां इस तरीके से अनावश्यक वो किया जा रहा है, डिले किया जा रहा है, शिकायतें आ रही है, उनका कड़ाई से संज्ञान ले, ऐसे अधिकारियों को जवाबदेह बनाया जाना चाहिए।
आखिरी सवाल आपसे लेंगे, कई लोग इस तरह की अटकलें लगा रहे हैं कि इसके बाद आप संन्यास ले सकते हैं या इसके बाद भाजपा में जा सकते हैं, राज्यपाल बन सकते हैं, क्या जवाब देंगे उनको?
आ, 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 आप हमारे दोस्त हैं, आप कयास लगाते रहिए, मैं जहां हूं वहीं रहूंगा।
धन्यवाद। हमारे साथ पूर्व मुख्यमंत्री Harish Rawat जी तमाम तरह के कयासों का जवाब देते हुए और मतदान के तरीकों पर जो मतदान के समय में जो वोटरों को जो समस्या आ रही है उसको लेकर भी नाराज़गी जताई है और उनका कहना है कि 2009 को Congress इस बार रिपीट करेगी। जो कांग्रेसी Congress को छोड़ के जा चुके हैं वो Congress जो है समुद्र की तरह है, जब पानी ज़्यादा आ जाता है तो उसको बाहर कर देती है। Dehradun से अंकित शर्मा।